तो यहाँ पर हम सीखेंगे फ्रेंड्स कि dominate over the english. इसका मतलब यह है कि english पर आप कैसे डोमिनेट करने, वो चीज़ यहाँ पर आप लोग को जानना है। जिनकी english अच्छी है उनके लिए तो कोई दिक्कत नहीं है, मतलब उनको किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जिनकी english कमज़ोर है वो इस वीडियो को देखकर अपनी english में थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं, और जिनकी अच्छी है वो थोड़ा सा और अच्छा करने की कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि ये वीडियो पूरे english पर ही बेस्ड है। तो english पर dominate कैसे किया जाए, तो फर्स्टली एक ज़्यादातर स्टूडेंट english को देखकर फ्राइटेंड हो जाते हैं, डर जाते हैं, और मतलब कि उनको कैसे तरह से अचीव किया जाए, कैसे उसको कवर किया जाए, तो इसका उनको नॉलेज नहीं रहता है। तो इसके लिए ज़रूरी है फर्स्ट ऑफ ऑल कि आपकी english में इंटरेस्ट होनी चाहिए। अगर आप english सीखना ही चाहते हैं तो आप english सीख लेंगे। तो इसके लिए तरीका यह होता है कि आप english में, में ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्ट लें। और दूसरी बात यह है, सबसे जो सही तरीका है आपकी वर्ड मीनिंग। अगर आप वर्ड मीनिंग आपकी अच्छी है, वोकेबुलरी आपकी अच्छी है, तो english आपका इस-, अच्छा होना एकदम मस्ट है। क्योंकि अगर english का जो सबसे कोर पार्ट है वो वर्ड मीनिंग, आपको वर्ड ही मीनिंग नहीं पता है तो आप मतलब english में आपकी अच्छी नहीं होने जा रही है। इसके लिए ज़रूरी है कि आपको वर्ड मीनिंग बेस्ट होनी चाहिए। तो सवाल यह है कि उठता है कि वर्ड मीनिंग बेस्ट कैसे करें, अच्छा कैसे करें। तो ज़्यादातर यही होता है कि, अ, स्टूडेंट एक दस बीस पचास ठो वर्ड मीनिंग ले लेते हैं और एक ही दिन में उसको याद करने की कोशिश करते हैं। वो याद भी कर लेते हैं, लेकिन, अ, तीन चार दिन बाद उसका इफेक्ट सही नहीं आता है। तो कहने का मतलब है कि कैसे वर्ड मीनिंग को एक, अ, अ, ऑर्गेनाइज्ड और एक वेल बैलेंस्ड ढंग से इसको, अ, याद किया जाए और रखा जाए अपने दिमाग में और उसका यूटिलाइज, यूटिलाइज किया जाए उसको। तो कम से कम आपको चार न्यू वर्ड, जो english के चार जो न्यू वर्ड हैं उसको आपको डेली याद करनी चाहिए और उसको डेली टू डेली रिवीजन करनी चाहिए। कहने का मतलब कि अगर आप चार वर्ड आज याद कर लिए तो अगले दिन दूसरा नए चार वर्ड याद करें, लेकिन जो पुराने पिछले जो चार वर्ड याद किए हैं उसको भी रिवाइज करते रहे ताकि वो एकदम डेली कंटेक्ट में रहे। लेकिन सबसे बेस्ट तरीका यह है जो बिगिनर्स के लिए, जिनका english कमज़ोर है, तो उनके लिए अच्छा तरीका है कि दो वर्ड मीनिंग से स्टार्ट करें। मतलब डेली आप दो नए वर्ड मीनिंग लें और उनको याद करने की कोशिश करें। जैसे आज आपने दो नए वर्ड मीनिंग ले लिए हैं और तो अगले दिन दो नया वर्ड ले, लेकिन जो इससे पीछे का दो, जो दो नए वर्ड पड़े, जो पुर-, जो दो english के वर्ड लिए थे उनको भी आप, अ, मेमोराइज करने की कोशिश करें, मतलब उनको एक बार दोहराने की कोशिश करें। तो ऐसा आप डेली करें। जैसे कि अब तीसरे दिन चले गए तो पीछे का जो दो दिन और उसके दो दिन जो चार वर्ड मीनिंग थे उसको भी याद कर ले। इसीलिए इसी तरह बस करते रहे, ऐसा एक महीना तक करते रहे जब तक कि दिम-, अच्छी प्रैक्टिस ना हो जाए और दिमाग में अच्छा इंटरेस्ट बिल्ड ना हो जाए। एक बार इंटरेस्ट अगर बिल्ड हो गया, मतलब धीरे धीरे ही इंटरेस्ट आएगा। आप सोचेंगे कि प-, सौ पचास मीनिंग एक ही दिन में याद कर ले या एक ही हफ्ते में याद कर लेंगे तो फिर उससे इंटरेस्ट बिल्ड नहीं होगा। पहले इंटरेस्ट को आने दे।
आपका इंग्लिश कमज़ोर इसलिए है कि आपको उसमें इंटरेस्ट नहीं है। इंटरेस्ट कैसे आता है किसी भी चीज़ में? धीरे धीरे ही आता है। अगर धीरे धीरे इंटरेस्ट आएगा तो माइंड में क्या होगा, स्टोर होगा, जमा होगा, एक क्लॉटिंग की तरह, ब्लड क्लॉटिंग की तरह। तो जब वो इंटरेस्ट जमा हो जाएगा तब धीरे धीरे आप एक्सीड करें। फिर धीरे धीरे आप तीन मिनट वर्ड मीनिंग लें या चार लें, तीन की जगह आप चार भी ले सकते हैं। एक महीने की प्रैक्टिस के बाद आप चार वर्ड मीनिंग ले सकते हैं। और इसके लिए आप एक कॉपी बनाएं, आप इसको डेली कॉपी में लिखते रहें। ऐसा नहीं कि बस किताब से देखा और फेंक दिया। इसको कॉपी में लिख देने से ऐसा होगा कि आप डेली रिवीजन में रहेगा, टच में रहेगा और वही सब मीनिंग होंगे जिनको आपने पसंद किया है और जिनको आपने याद किया है। तो इस प्रैक्टिस को फॉलो कीजिए।